अलाइकों मैं हुआ है और आप देख रहे हैं मैं हम इसके जन ताद या बना दी हूं मुर्गी कडीजी ऑइल डालते हैं करम होने देंगे और हमारा करम होगा प्यास दालेंगे मैंने दो मीनित में इसके प्यास के जमेने बारे परे कट कर दिया अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से हमें गोर्लन ब्राउं करना है अच्छे से हिलाएंगे फिर से अच्छे से हिलाएंगे तक हमारी प्यास निंचे ना लग चाहिए अब हम इसमें दालेंगे अधर क्लेसंगा पेस्ट पिसा हुआ जो के टूटी स्पून है मिक्स करेंगे अच्छे से अच्छे से हिलाते रहेंगे से इसे भी गोर्लन ब्राउं करना है अगर हम इसे गोर्लन ब्राउं ने करेंगे तो अधर टेसंगी ही काईगी अच्छे तक्रीमें दो तीन मेंट तक गोर्लन ब्राउं करना है अब हम इस बदानेंगे कलीजी मरी की मिक्स करेंगे मिक्स करेंगे जिसे हिलाते रहेंगे अच्छा इस बात करेंगे खास खयाल रखेगा के मीडियम लो रखना है हमने फ्रेम को देखें कलीजी ने पानी छोड़ दिया है अच्छी तरह बूनेंगे हम कलीजी को हमने इसी में गड़ा लेना है सही है ना एंड में पर रख देंगे देखेंगे पाने खुशक हो गया है और देल उपर आ गया है अच्छी से बूनेंगे अब इसमें टेमाटो और हरी मट्ची डाल देंगे कटे हुए इसे भी मिक्स कर लेंगे अच्छी से अच्छी से मिक्स कर लेना है पाच्छी से अच्छी से मिक्स करेंगे अब हम इसमें जालेंगे मसाले पिशियो मिर्च एक स्पून और लेंगे अगर आपको कम पसंदों तो आप कम दालिएगा हमारे घ्र में तीखा जादा दालते हैं इसलिए में जादा मिर्च जालिएं 1 टीश्पून सॉल्ट कोड़ टीश्पून हल्दी का लेना है हल्दे दाल दे अच्छी से भूनेंगे हम मसालो को और इसमें अच्छी से मिक्स कर लेंगे इस तरीकी से मैंने बनाई इस तरीक से ज़रूर बनाएगा बहुत ही मज़ेदार बनती है मैंने हद्रक लस्टन और प्यास के इसको अच्छी से स्लीफ राय करा था कि मुर्गी की गलेजी की हीच चली जाए लक्तन हटाएंगे अच्छी से बूल लेंगे अच्छी से बूल लेंगे अब हम इसको ढखके रख देंगे ताए हमाई टिमाटर में माटर बूल जाएं दूएं उठ रहे हैं पहुत मज़े की खुच्छ पर आ रही हैं अच्छी से अच्छी से आई और तंव में अच्छी से इसको बूलना है अच्छा से मिसे भून लेंगे जितना अच्छा भूनेंगे इतना हमारा कलीजी अच्छी बनेगे अच्छा हमें इस पॉइंट पर उठाना है इस पॉइंट पर तेल हमारा विल्कुल अलग हो जाए तेल हमारा अलग हो गया है अब हम इसे डिशाउट कर लेंगे जो देखें मोगी गल्गी जी हमारे कितने मज़े की तयार है